शारुक खान के बेटे आर्यन खान ने खटखटाया हाई कोर्ट का दर्वाजा आर्यन ने की अपनी जामानत की शर्तों में संशोधन की अपील कहा हर हफते ना बुलाया जाए एनसीबी दफ्तर जैसा की सब जानते हैं की बॉलिवुड के बादशा शाहरुक खान की बेटे आर्यन खान को दो अक्टूबर को मुंबई से गोवा जा रहे एक क्रूज से डिटेन किया गया था एनसीबी ने आर्यन पर ड्रग्स लेने और बेचने के चार्जिस लगाये थे ड्रग्स केस में फसे आर्यन खान को 28 दिन भी सलाखों के पीछे गुजारने पड़े थे वहीं बॉल्बे हाई कोर्ट से आर्यन को सरशर्ट जमानत मिली थी हाई कोर्ट ने आर्यन की बेल याची का मनजूर करते हुए उनकी रिहाई को 14 शर्टों में जखर दिया था किसी भी एक शर्ट का पालन ना करने की स्थिती में उनकी जमानत रद हो सकती है तब से लेकर आज तक आर्यन खान हर हफते शुकरवार को NCB दफ्तर में पेशी देते हैं लेकिन अब आर्यन खान की तरफ से बॉंबे हाई कोर्ट में एक याची का दाखिल की गई है जिसमें आर्यन खान ने अपनी जमानत की शर्टों में संचोधन करने की अपील की है और हर हफते NCB दफ्तर में हाजरी लगाने से छूट देने की मांग की है अपनी आचीका में आर्यन खान की तरफ से कहा गया है कि चूंकी केस की जाँ जब दिल्ली NCB के विशेश चांच दल को सौप दी गई है इसलिए मुंबई कार्याले में उनके पेश होने की शर्ट में धील दी जा सकती है इतना ही नहीं आवेदर में ये भी कहा गया है कि कैसे हर हफते NCB दफ्टर आने के लिए उन्हें पुलिस कर्मियों का सहारा लेना पड़ता है आरेन की तरफ से कहा गया है कि NCB कार्याले के बाहर मीडिया कर्मियों की भीड लगी रहती है जिसके कारण उन्हें हर बार पुलिस कर्मियों को साथ लेकर वहां हाजरी लगानी पड़ती है जमारत मिलने के बाद से आरेन अब तक 6 बार NCB दफ्तर में पेश हो चुके हैं आवेदन में ड्रक्स केस के दूसरे आरोपी मनीश का जिक्र करते हुए आरेन की वकीलों ने कहा है कि उन्हें NCB के सामने हर अफते पेश नहीं होना होता है ऐसे में आरेन के साथ भी ऐसा ही होना चाहिए रिपोर्ट्स के मताबिक आरेन की याचिका में ये भी लिखा गया है कि वो एक स्टूडेंट है और ऐसे परिवार से तालूख रखते हैं जिसकी समाज में अच्छी छवी है ऐसे में वो भी एक सम्मानित और प्रतिष्ठित जिन्दिगी जीना चाहते हैं आरेन के वकीलों के मताबिक अगले हफते इस याचिका पर सुनवाई भी हो सकती है वहीं सी बीच आरेन खान की एक स्टूड शर्ट भी सुर्खिया बटो रही है दरहसल 10 दिसंबर को आरेन ब्लाक कलर की स्टूड पहने एंसी वी दफतर पहुंचे थे एक फैशन पोर्टिल के मताबिक मामूली सी दिखने वाली आरेन की ये स्टूड शर्ट काफी कीमती है इस टी-शर्ट के दाम करीब 500 जॉलर है यानि भारतिय मुद्रा के हिसाब से इस स्टूड शर्ट की कीमत 37,860 रुपे है वहीं हाल ही में हर साल की तरह इस साल भी गूगल ने सबसे ज़्यादा सर्च के जाने वाले भारतिय सेलिप्स की सूची जारी की है गूगल ने जो टॉप टेंट सेलिबरिटी की लिस्ट जारी की है उसमें भी आरेन खान चाये है गूगल के मताबिक 2021 में बॉलिवुड हस्तियों में से आरेन खान को सबसे ज़्यादा सर्च किया गया ड्रग्स मामले में फसने के बाद आरेन खान सबसे ज़्यादा सर्च हुए वो इस लिस्ट में दूसरे नमबर पर है है रानी की बाद तो ये रही कि गूगल की इस लिस्ट में शारुक खान का नाम भी नहीं है प्यूर रिपोर्ट इट्वेंटिफोर